गाइस गाइस क्या आप भी अप्लाइ करना चाहरो चेक रेपब्लिक के लिए वर पर्मिट अगर हाँ सो गाइस मैं इस वीडियो में यही बताने वाला हूं कि क्या आपका क्राइटेरिया रहेगा अपलाइ करने का क्या-क्या डॉक्मेंटेशन लगेंगे so a to z आपको information दूँगा मैं check republic के work permit के बारे में but आपको एक काम करना है last alak के वीडियो में बने रहना है क्योंकि अगर आप बीच में छोड़ के चले जाओगे guys then आप समझ नहीं पाओगे क्योंकि मैं कहीं भी कोई भी step आपको बता सकता हूँ जो जो मेरे माइंड में आता रहेगा वो मैं last alak के बताता रहूँगा बहुत ही important है कि आप last alak के बने रहो हमारे साथ और सारी चीज़े समझते रहो अच्छे से और आप चैनल पर हमारे नए हो तो आप support करने के लिए हमें एक काम कर सकते हो कि हमारे चैनल को subscribe कर सकते हो bell icon क्लिक कर सकते हो जिससे कि आप तलग के new notification पहुचती रहे हमारी news के related information and job offers के related आप तलग के पहुचती रहे अगर वीडियो अच्छी लगे लाइक जरूर करना कमेंट करना और शेयर करना तो स्टार्ट करते हैं आज की information को आज की information जैसे कि मैंने पहले भी बता दिया कि चेक रिपब्लिक के वर्पर्मिट के related है सब्सक्राइबर है जिन्होंने मुझे कमेंट किया कि सर मुझे यह वताओ कि क्या एज फैक्टर रहता है चेक रिपब्लिक में वर्पर्मिट अप्लाए करने के लिए सो मैंने उसको बहुत analyze किया analyze करने के बाद उसके ministry of labor के website पर मैं गया और चेक आउट किया तो मुझे काफी सारी details मिली ओके सो काफी सारी details मिली वह भी मैं आपको बताऊंगा इसी वीडियो में सब्सक्राइन तो अथोड़ी की क्रायटरियस की बात करें सो गाइस वीरी करता है कि आप कौन सी में जा रहे हो फंसा इस तो चोंगकर म 네श्ड अपका इस उसक्राइड आपका एच्राइडरिया करता है आपका कौन सी में जा सब्सक्राइब करना तो गाइस उसमें एज आपकी कम होनी चाहिए और अगर आप कोई प्रोफेशनल इसकिल वरकर हो तो अगर उसमें आपकी एज आपकी तक के है ऑके 63 के अबब नहीं होना चीए 63 के नीचे जितने भी डाउनवर्ड एज के लोग है 63 के विफ़ॉर सो वह अप्लाइब कर सकते है एक्शली मैं जो रिटायर्मेंट पीडेड होता है चेक रिपब्लिक के लोकल बंदों का या कोई भी बंदे जो वहां वहां वर कर रहे हैं लोकल से यहांपा मतलम नहीं है बात यहां यह है कि जो भी एम्प्लॉईर वहां वर कर तो उनकी जो रिटार्मेंट यह वो 63 होती है अगर आपको अप्लाइक करना है अगर फिफ्टी या फिफ्टी वन एयर्स के हो ओके तो आपको इसकिल्स आने चाहिए प्रोफेशनल कोई भी इसकिल्स में होना चाहिए जैसे आपका इंजीनियर हो गया से विल इंजीनियर होग तो इसकिल्स वर्किंग में जितने भी एंज प्रोफेशनल यह सबकी एज अगर जादा हो तो कोई दिक्कत नहीं होती है जो भी कंपनी आपको ओफर करती है वर्पर्मेंट वह आपको अराम से ले लेती है बट अगर आप जहां पर कोई हैवी एक्यूप्मेंट उटाने की होगी तो महाँ पर आपकी एज कम होनी चाहिए सो यह क्राइटेरिया जो था एज क्राइटेरिया वह सौट आउट हो गया सौट हो गया एंड गाइस एक और चीज़ बता दूं फर्स्ट अपर चेक रिपब्लिक का वर्ट पर्मेंट लगने के लिए आपको भी काफी मेहनत करनी पड़ती हैं आपके पास भी कौलिफिकेशन होना जरूरी है ट्वेल्थ आपके पास आपका जो बोर्ड बोर्ड होते हैं उनके कौलिफिकेशन होना बहुत जरूरी है गाइस आपका हाई स्कूल हो गया इंटरमीडियेट यह दो आपके वह हैं जो आपके पास होना च चाहिए ओके सो यह क्राइटेरिया था और चीज़ बताऊं कि फर्स्ट आफ ओल चेक रिपब्लिक का इंडिया में वीजा आने से पहले बहुत सारे प्रोसेल रहते हैं बहुत सारी डिफिकल्टी रहती है क्योंकि चेक रिपब्लिक यू का आपका एक गवर्मेंट आर्टिकल है जिसके तहद उन लोग का यह कहना है कि अगर उनकी यू रिजन में कोई भी बंदा अगर नहीं होकता है उस जॉब के लिए सैटिस्वाइट अगर कंपनी को नहीं मिल पाता है कोई बंदा यू रिजन में या आपका चेक रिपब्लिक में अगर कोई ने हुआ तो चेक र अगर भी नहीं मिली दैन वो लोग को जॉब प्रोवाइट करते हैं घुद की कंट्री में मिला दैन और दूसरी कंट्री को भेजते हैं तो यहां पर डिफिकल्टी आ जाती क्योंकि एसा बहुत कम होता है कि वहाँ के बंदें ना मिलें क्योंकि कालिफिकेशन रेट जो है तो बहुत हाई है अपना जो इंडिया का या पाकिस्तान का या पांगलादेश का थोड़ा सा लोग है तो जाहिर सी बात है कि वो लोग काफी डिफिकल्टी मेंटेन कर देते हैं अपलाय करने को बट अगर आप कॉलिफाइड हो एंड आपके कॉलिफिकेशन के रिलेटेड अगर जॉब होगी तो आपको इसली मिल भी जाएगी बट वही है कि एक बार आपके पास स्ट्राइक करें वो जॉब बस यह चीज में है क्योंक रिजन में घूमती रहेगी इधर से उधर इधर से उधर कि कोई भी बंदा उसको अपलाय करते हैं अगर तीस दिन के अंडर नहीं होता है देन वह बाहर कंट्री को प्रोवाइड करते हैं तो यह थी कुछ चीज आपके डॉक्मेंटेशन देखिए वर्क परमेट में भी व उसकी पीडिया बना सकते हो और वहीं डॉक्मेंट सेंड कर सकते हो फिर बता दूँ आपका पासपोर्ट साइस फोटो लगेगा आपकी स्कैन कॉपी लगेगी और आपका पासपोर्ट वैलेड होना चाहिए अगर आप जा रहे हो महां तो आपका तीन थ्री मंस बिफोर की का पासवर्ट होना चाहिए तीन महीने में जैसे आपका एक्सपायर हो रहा है और आप उससे पहले जाओगे तो ही तीन महीने पहले जाओगे तो ही आप महां जा सकते हो के सो यह कुछ क्राइटेरिया डॉक्मेंट्स के रिलिटेड एंड कैजूली जब भी हम वर्क पर्मि इसा नहीं काफी जदा तर नहीं होता है कि जॉब्स करें आउटर कंट्रीज को आउटर कंट्रीज्स के कैडिडेट्स को के बाट जो छोड़ी छोड़ी जोड़ी जॉब्स होते हैं आपकी जेनरल वर्कल्स लेबर्स की तो यह सब आती रहती हैं गाईस विसके पे बहुत 12 मार्क शीट होनी चाहिए ओके आपका हाई स्कूल एंटरमीडियेट कंप्लीट होना चाहिए और आपको थोड़ी बहुत इंग्लिश बोलनी आनी चाहिए ओके यह कुछ क्राइटेरिया रहता है ओके यह कुछ इनफॉर्मेशन थी आपका चेक रिपबलिक के वर्परमिट के रिलेटेड अगर आपको लगे कि कोई और चीज मिस आउट है तो आप कमेंट करके हमें बता सकते हो एंड यह और वर्क आउट करेंगे आपको बताएंगे बट एज क्राइटेरिया भी मैंने बत प्रोफेशनल हो तो देन वहां पर यह बात आ जाती है कि आप अगर 50 या 51 एज के भी हो तो अब टू 63 एज के बंदे जो हैं अंडर जो 63 के एज के अंडर आते हैं वह कोई भी जॉब कर सकते हैं जो कि आपका प्रोफेशनल लाइन एंड स्किल वर्कर से रिलेटेड हो ओके यह थे कुछ पॉइंट क्योंकि गाईज देखो आज कल के टाइम में क्या चल ला है चेक रिपब्लिक का अगर यूं बताओं तो मैंने एक और वीडियो बना के रखा है जो कि महां की टी आर्सी अप्लाय करने का है क्योंकि अभी टी आर्सी वो लोग दे रहें बंदों को की ऑफिशल वेबसाइट पर आपको कुछ क्वेश्चिन आंसर करने पड़ेंगे देन वह आपको दे देंगे ओके आपको टी आर्सी इसली मिल जाएगी सो आप चेक आउट कर सकते हो वीडियो को आपको आई बटन में मिल जाएगी सो यह क्राइटेरिया था कि आपके पास सक्क्राइब को एंद की पासपोर्ट की जादा होना चाहिए कि यह हर बंदे को यह मालूम है कि वर्क पर्मिट करने जा रहा हूं तो उसकी पास्वोट की जाधा होना चाहिए आपको लगे कि कुछ और चीज भी मैंने मिस्ट आउट कर दी है एंड गाइस एक और चीज बता दू मिस्ट आउट कुछ नहीं किये मैंने अपने जितना मैंने देखा के सारी चीजे जो है वो सेम है जो भी चीज अलग थी वो मैंने बता दी बट देखे अभी तो हमारे पास कोई भी चेक रिपबलिक का वीजा वर्क है नहीं आपका बस वही वहीं बात है वर्यार है करता है कि आप कौन से लिए जारो कौन सांथ कंपनी वेंच बता दी कोई बंद में 63 एज का हो गया थे हो जा फिर वह उस हाल में नहीं होता वहां के हसाथ सब कर सके जह था पुरा information वेंग सारी चीज़े सेम है केशवली वर पर्मिट के रिलेटेड वद एक बार आपके बास जोब इस ट्राइक करना चाहिए and then साथ चीजे डिपेंड करती है कमपणी पे कि उनका क्या क्राइटेरिया है आपको किस एज पर वो आउट हुआ आपकी तरफ से तो देन आप कमेंट करके फिर से बताना फिर से एक और वीडियो बना दूंगा मैं जिससे आपको पता दूं अच्छे से कि क्या क्या पॉइंट थे एंड उसके अडिशनल लगा कुछ मुझे लगेगा कि बताना चाहिए वो भी मैं बता दूंग ओके यहीं पर होती है खतम आच की हमारी वीडियो अगर अच्छी लगे लाइफ जरूर करना शेयर करना अगर आपको लगे कि दूसरों तरह की इंफॉर्मेशन पहुशनी चाहिए लाइफ जरूर करना कमेंट बॉक्स में कमेंट करना ना भूलना नेक्स टॉपिक के बारे में जरूर बताना कि कौन से नेक्स टॉपिक पर हमारी वीडियो होना चाहिए फिर मिलेंगे एक और बहुत ही अच्छी इंफॉर्मेशन के साथ बहुत ही अच्छी न्यूज एंड जोब आफर्स के साथ बड़ तब तरह के लिए वेट करना फिर से मिलेंगे बाइंड टेक कि अच्छी छोर बतान उड़ ऑन भीडियों प्सेट से अच्छी होना प्रिए के लिए बड़ आखर सेखिके लिए